एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल GT Guruji पर, जहां आप सबको पता है G for grammar and T for translation के वीडियोज आप सभी को मिलते हैं। मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त, आपका इंग्लिश गुरु प्रभात कुमार सिंह, और आज मैं आप सबके लिए लेकर आया हूं Oxford Current English Translation के Exercise 158 के सॉल्यूशन को लेकर के, जो कि है ट्रांसलेट इनटू इंग्लिश। और ये ट्रांसलेशन जो है वो past perfect continuous tense का है और उसका ये इंटेरोगेटिव यानी यस नो क्वेश्चन वाला इंटेरोगेटिव भी और डब्ल्यू एच क्वेश्चंस या डब्ल्यू एच इंटेरोगेटिव्स भी जिसे कहते हैं वह भी है, आप कह लीजिए तो, है ना। ये डब्ल्यू एच क्वेश्चन किसको कहते हैं? जिसके शुरू में डब्ल्यू एच से शुरू होने वाला एक हाउ को छोड़ के वाई, when, where, ये सब जो है इसको डब्ल्यू एच क्वेश्चन कहते हैं या डब्ल्यू एच इंटेरोगेटिव्स। दोनों प्रकार होते हैं और एक यस नो क्वेश्चन जिसमें केवल हेल्पिंग वर्ब शुरू में लगे रहते हैं। पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस का हम लोग जो है स्ट्रक्चर ऐसे जान ले। अफर्मेटिव में क्या होता है तो सब्जेक्ट, इसके बाद आपको हैड, है ना, और फिर जो है क्या तो बीन, और फिर लगता है वी फोर। वी फोर का मतलब हो गया I N G वाला, है ना, फॉर्म। यही मेन है। इसी को जब इंटेरोगेटिव करेंगे तो इसी हैड को हम लोग शुरू में रख लेंगे, और यदि डब्ल्यू एच क्वेश्चन आ जाए तो उसके पहले भी हम लोग डब्ल्यू एच क्वेश्चन रख लेंगे, है ना। जैसे हैड, उसके पहले वाई when, यानी when had why had, है ना, वाई हैड, ऐसे करके जो है हम लोग यहाँ पर रख लेंगे। चलिए तो शुरू करते हैं, इसको जानते हैं। आपका भाई सुबह से क्यों खेल रहा था, तो इसमें एक बात ध्यान रखेंगे, इसको बताएं उससे पहले अभी बताना चाहूँगा, ऊपर आई बटन में आपको एक्सरसाइज जो है 157 का लिंक नज़र आ रहा होगा, यानी अभी तक 1 से लेकर 156 तक के ऑल वीडियोस मैंने अपलोड कर दिए हैं। उनका भी Playlist आपको ऊपर आई बटन में और नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वो दो वीडियोज़ में मिलेंगे आपको, एक 1 से लेकर 100 तक और एक में जो है वन हंड्रेड वन से लेकर लास्ट तक। इसके अलावा एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि ये तो वीडियो जो है वो आपको इसके ट्रांसलेशन के आंसर्स एक तरह से हैं, हालांकि मैं समझाऊंगा अभी, लेकिन यदि टेंस को आप एकदम जीरो से एडवांस लेवल तक सीखना चाहते हैं तो आपको ग्रामर टॉपिक्स इन इंग्लिश नाम से, है ना, grammar topics in English, grammar topics और फिर जो है इन इंग्लिश नाम से एक Playlist नज़र आएगा आपको ऊपर आई बटन में भी और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी, तो वहाँ से जा कर के आप देख लें, उसमें टेंस, वॉइस, नरेशन, है ना, सब आपको मिल जाएंगे, नाउन, प्रोनाउन, ये सब जो है वहाँ पर मिल जाएंगे। और कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जिनके नहीं बने हैं तो वो भी उसी Playlist में जल्द आ जाएंगे। चलिए तो एक बार दोबारा शुरू करते हैं। आपका भाई सुबह से कहाँ खेल रहा था, इसमें ध्यान रखेंगे इसकी हिंदी पहचान ता रहा था, ती रही थी तो होता ही है, रहा था रही थी जो पास्ट कंटिन्यूअस का होता है वह रहे और उसमें से लग जाए, सुबह से, शाम से, दो घंटे से, दो महीने से, ऐसा कुछ लग जाए तो वह भी पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस ही हो जाएगा। जैसे वह खेल रहा था तो he was playing, लेकिन वह सुबह से खेल रहा था तो he had been playing since morning. इसीलिए यहाँ हो गया where had your brother है ना। एक मिस्टेक यहाँ हो गया, यहाँ पर बीन हो जाएगा। Where had your brother been playing, है ना। इसका मैं स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ, इससे इसका करेक्शन करवा दूंगा, है ना। बीन प्लेइंग सिंस मॉर्निंग। तुम सुबह से क्यों दौड़ रहे थे? Why had you been running since morning. ध्यान रखेंगे रनिंग में डबल एन हो जाएगा। आप सुबह से क्या कर रहे थे? What had you been doing since morning. सब में वही है, सुबह से इसलिए नहीं तो क्या कर रहे थे, तो what were you doing, है ना। फिर है तुम क्यों वर्षों से आ, प्रयत्न कर रहे थे? Why had you been trying for years. Rita तुम्हें सुबह से क्यों तंग कर रही थी? वा सॉरी हाँ रीता है, लेकिन मैंने यहाँ पर कर दिया है सीता, तो यहाँ R I T A Rita या R double E T A Rita जो है वो हो जाएगा, ठीक है। तो why had see Rita been vexing you since morning. वह दस दिनों से कहाँ रह रही थी? Where had she been living for ten days. आप लोग सुबह से कहाँ खेल रहे थे? Where had you been playing since morning. वह कैसे सुबह से तुम्हें तंग कर रही थी, है ना। How had she been vexing you since morning. आप गत सोमवार से क्यों नहीं आ रहे थे? Why had you not been, है ना, जा रहे थे, गोइंग टू स्कूल, है ना, सिंस लास्ट मंडे। गत गत सोमवार से, गत माने लास्ट माने पिछला, ठीक है। अगला है आप कब से यह काम कर रहे थे? Since when had you been doing this work. आगे बढ़ेंगे, तुम इस स्कूल में कब से पढ़ रहे थे, है ना। सिंस वेन, कब से यदि रहे तो सिंस वेन से ही शुरू होगा, ऊपर भी था, है ना। Since when had you been reading in this school, और सब में क्वेश्चन मार्क जरूर लगाएंगे। गीता सुबह से क्या पका रही थी? What had, यहाँ पर भी गीता है लेकिन ये एक मिस्टेक हो गया, चलिए इसका भी मैं स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ। यहाँ पर क्या हो जाएगा, गीता हो जाएगा, लेकिन <clears throat> ये जो है जो टाइपिंग एरर्स हैं, ये टाइपिंग करने वाले की गलती है, इसके लिए मैं क्षमा चाहता हूँ। तो what had Sita been cooking since morning. आगे बढ़ेंगे, राम और श्याम क्यों दो दिनों से काम नहीं कर रहे थे, है ना। राम और श्याम क्यों दो दिनों से काम नहीं कर रहे थे? तो why had Ram and Shyam not been working या डूइंग वर्क भी आप लिख सकते हैं फॉर टू डेज। आप बचपन से सच क्यों नहीं बोल रहे थे? Why had you not been speaking the truth. सच बोलने का एक ही होता है स्पीक द ट्रूथ, है ना, स्पीक द ट्रूथ, उसी में I N G लगाएंगे, speaking the truth since your childhood, है ना, तुम है इसलिए योर चाइल्डहुड। तुम क्यों इतने दिनों तक काम नहीं कर रहे थे? Why had you not been working for so many days. और यहाँ वही हो सकता है, had not been doing work भी हो सकता है। तो Friends यहाँ पर जो है ये एक्सरसाइज समाप्त हो गया। उम्मीद करता हूँ आपने मिला लिया होगा, आपको कोई कन्फ्यूज़न नहीं होगी। फिर भी कोई कन्फ्यूज़न हो तो कमेंट करें, मैं रिप्लाई ज़रूर देता हूँ। और आपसे रिक्वेस्ट रहेगा कि जो भी आप क्वेश्चन हो उसे कमेंट में ही, कमेंट में क्वेश्चन ही लिख दें, जिससे कि मैं आपको ईजिली रिप्लाई दे सकूं। ऐसे फिर बुक निकालो, फिर कोई एक्सरसाइज निकालो तो थोड़ा सा टाइम लग जाता है। मैं गवर्नमेंट स्कूल में टीचर हूं, आप सब यदि चैनल पे पहले से हैं तो पता होगा ही, समय थोड़ा सा कम मिलता है। यूट्यूब चैनल भी दो दो हैं, कोचिंग है, तो थोड़ा सा टाइम का अभाव रहता है। चलिए, और एक रिक्वेस्ट है कि यदि चैनल आपको आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है या आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और नोटिफिकेशन बेल में ऑल को प्रेस कर दें, जिससे कि हमारे आने वाले वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके और पहले के वीडियोज आपको ढूंढने में आसानी हो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैव अ नाइस डे।